कल आईपीएल मैच में जो हाई वोल्टेज ड्रामा हुआ उसकी तस्वीरें इस वक्त आप देख रहे हैं। आज सोशल मीडिया पर इन तस्वीरों की बारिश हो रही है और उन तस्वीरों के साथ कमेंट्स की भी बारिश हो रही है, जिसमें कहीं पर लिखा है कि विराट कोहली ने गुस्से में GautamGambhir पर इनडायरेक्ट अटैक किया, कहीं पर विराट कोहली के बारे में लिखा है, कहीं पर GautamGambhir के बारे में लिखा है। पर इसकी शुरुआत कहां से हुई जानेंगे। हमारे साथ हमारे सहयोगी साहिल केरनी ज्वाइन कर चुके हैं। साहिल, बताइएगा हुआ क्या था जो आज सोशल मीडिया पे इस तरह से जो है रिएक्शन सामने आ रहे हैं?
जिस तरह से ये कल हाई वोल्टेज ड्रामा जो है पूरे मैच में देखने के लिए मिला, तो ये तो लाजमी था कि हमें पता था कुछ ना कुछ ऐसा होने वाला है मैच में, क्योंकि ये वीक ही राइवलरी वीक है और इस यहाँ पे जितने भी आईपीएल के मैचेस होंगे तो एक, एक टीम जो है पहले हार के आई है, दूसरी जो है वो जीत के आई है, तो उनके घरों में मैच होंगे, तो ये बहुत ही रोमांचक होने वाले हैं सारे मैच।
जी।
और कल यही पता लगा उस कल के मैच में ही, क्योंकि आरसीबी ने मैच हारा अपने घर में चिन्नास्वामी स्टेडियम में, वहाँ पे मैच हारा लखनऊ से, और कल लखनऊ पहुंची आरसीबी खेलने के लिए और वहां पे आरसीबी ने मैच जीत लिया।
जी।
ये ड्रामा ही सारा आज से नहीं शुरू हुआ है, ये ड्रामा GautamGambhir का और विराट कोहली का 2013 से है। 2013 में भी केकेआर के लिए कप्तानी कर रहे थे GautamGambhir और विराट कोहली कप्तानी कर रहे थे आरसीबी के लिए, तब भी इन दोनों के बीच में तीखी नोकझोंक हुई थी, गर्मा गर्मी देखी गई थी और वो सिलसिला वहीं नहीं खत्म हुआ जैसे हमने कल के मैच में देखा। इससे पहले जो मैच हुआ था, मैं पहले उसकी बात करता हूँ, जो इससे पहले मैच हुआ था उसमें विराट कोहली और GautamGambhir और आवेश खान, इनके साथ जो होता है एक बहुत गर्मा गर्मी देखने के लिए मिली थी, क्योंकि बेंगलुरु में मैच था और वहां पे चेज करते हुए लखनऊ ने मैच वो जीत लिया था।
जी। जी।
जैसे वो मैच जीता और आवेश खान ने अपनी हेलमेट खोल के नीचे ज़मीन पर पटक दी, बीसीसीआई ने उसको काफ़ी फटकार भी लगाई उस चीज़ को लेकर और काफ़ी संज्ञान भी लिया, और उधर से GautamGambhir इशारा करते हुए नजर आए ऐसे इस तरीके से, तो काफ़ी वो गर्मा गर्मी देखने के लिए मिल रही थी। और ये बिल्कुल लाजमी था कि अगर जैसे मैच यहाँ पे होगा, लखनऊ में होगा, वहाँ पे अगर आरसीबी जीतती है तो वहाँ पे विराट कोहली का क्या रूप आता है, वो विराट का विराट दबंगई सामने आई, जिस तरह से विराट कोहली ने अपनी अपनी मंशा पूर-, बिल्कुल पूरी तरीके से दिखाई। हालांकि इतना स्कोर नहीं कर पाई थी आरसीबी, पर उसमें जब बॉलिंग अटैक आया और बॉलिंग जिस तरह से परफॉर्मेंस रही पूरे बॉलर्स की, और विराट कोहली उसकी पूरा जश्न मनाते हुए नजर आए हर एक विकेट के साथ, उन्होंने बिल्कुल अग्रेशन के साथ उसको दिखाया कि यस यस। और जैसे पहले, अ, मैच में ही शुरू ये हो चुका था और मैच की जब दूसरी इनिंग शुरू हुई उसी टाइम काइल मेयर्स की जब विकेट गई उसी टाइम विराट कोहली ने यह जाहिर कर दिया कि मैं बिल्कुल अग्रेशन में हूँ। उन्हें बहुत इशारे करते हुए कहा कि ये काइल मेयर्स आप जाएं घर। उसके बाद ये असली ड्रामा जब शुरू हुआ, ये शुरू हुआ 17वें ओवर में जब Naveen-ul-Haq विकेट पे आए। जैसे वो बैटिंग करने के लिए आए तो उस टाइम पे विराट कोहली ने क्या किया, अ, उनको एक छुप-, इशारा किया, जूते की तरफ करके उसको इशारा किया, पहले उसके पास से गुजरे, एक टिप्पणी की, फिर वो जूते की तरफ इशारा करके कुछ इशारा किया उस तरीके से, तो वो बताना चाहते थे उसको कि तेरी औकात नहीं है, शायद उसी बारे में वो कह रहे थे विराट कोहली। तो वो देख के तो Naveen-ul-Haq जो है वो अग्रेशन में आ गए, क्योंकि वो एक तेज गेंदबाज हैं।
बिल्कुल।
तेज गेंदबाज जो है वो कभी भी बिना अग्रेशन के तेज गेंदबाज होता ही नहीं है, तेज गेंदबाज के पास अग्रेशन होता ही है। और उन, उनका ये पहला मामला नहीं था कि Naveen-ul-Haq ने पहली बार ऐसा किया होगा। श्रीलंका प्रीमियर लीग में भी उन्होंने इसी तरह का वाकया जो था वो किया था और इस तरह का उन्हें बिल्कुल उनको अग्रेशन अपना दिखाया और उनकी लड़ाई हुई थी शाहिद अफरीदी के साथ और मोहम्मद आमिर के साथ, और वहां पे बीच बचाव मुनाफ पटेल ने किया था कि श्रीलंका प्रीमियर लीग में। इसलिए Naveen-ul-Haq के लिए कोई नई चीज़ नहीं थी और ये इनका रवैया वैसा ही रहा है। तो पर ये कल एक अलग चीज़ देखने को मिली जो कि हुई
बिल्कुल। अलग के साथ साथ साहिल आखिर में बात करेंगे, क्योंकि इतना बड़ा प्लेटफॉर्म है, आईपीएल मैच पूरी दुनिया इतने इंटरेस्ट के साथ देती है और इतने बड़े बड़े प्लेयर्स जिनकी बहुत फैन फॉलोइंग है, अगर वो ऐसा करते हुए नजर आएंगे तो हर किसी एक नॉर्मल व्यूअर जो देख रहा होगा उसके मन में ये तो आएगा यार इसने तो हद ही पार कर दी। तो क्या आखिर में कहेंगे इस हवाले से?
देखिए, यहाँ पे कुछ खिलाड़ियों को ऐसा है कि ये चीज़ सोचनी चाहिए, समझनी चाहिए। और <clears throat> जहाँ पे विराट कोहली को कुछ फेवर में कमेंट्स भी आ रहे हैं, पर कुछ लोग जो है उनको कह रहे हैं कि आपने गलत किया है, और गलत इसलिए किया क्योंकि एक वो महान क्रिकेटर हैं, किंग कोहली हैं, बेहतरीन बैटिंग परफॉर्मेंस है।
बिल्कुल।
अगर उनको जवाब देना ही था अपने अग्रेशन का, वो आप किसी खिलाड़ी को क्यों आप टिप्पणी करके दे रहे हैं? आप अपनी बैटिंग से जवाब दीजिए ना, क्योंकि आप एक god of cricket Sachin Tendulkar कहा जाता है, ठीक है, वो उसको दुनिया के बॉलर्स आके कुछ कुछ बोल के चले जाते थे, पर वो अपनी गर्दन नीचे करता था और चला जाता था बाहर।
बिल्कुल।
और उसने जब भी जवाब दिया अपने बैट से दिया। ऐसे बहुत से एग्जाम्पल है, हेनरी ओलोंगा ने उनकी विकेट ली थी, सचिन तेंदुलकर सो नहीं पाए थे, उन्नीस सौ अट्ठानवे की बात है ये, सो नहीं पाए थे कि हमारी विकेट, मेरी विकेट गई और इंडिया मैच नहीं जीत पाई। छत्तीस घंटे के अंदर सचिन तेंदुलकर ने हेनरी ओलोंगा को जवाब दिया अपने बल्ले से। फाइनल मैच चल रहा था इंडिया जिम्बाब्वे का, उसमें सचिन तेंदुलकर ने 124 रन किए बयानवे बालों में और 10 विकेट से वो मैच इंडिया ने जीता था सचिन तेंदुलकर की बदौलत से। वो जवाब था, ना कि ये जवाब है जब आप, आप ग्राउंड में खड़े हैं और ग्राउंड में खड़े होकर आपके इतनी फैन फॉलोइंग है और आप इस अनुष्का शर्मा आपकी वाइफ वहां बैठी हुई हैं, उनका बर्थडे है और आप इस तरीके से जो है आप ये गिफ्ट दे रहे हैं या क्या दे रहे हैं पता नहीं, पर ये तो मतलब बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
बिल्कुल।
और बीसीसीआई ने इसका संज्ञान लिया और सौ प्रतिशत फीस जो थी इनकी मैच की उसका उनको फाइन किया है GautamGambhir और विराट कोहली को, दोनों को। और GautamGambhir ऐसा तो नहीं है कि विराट कोहली के दुश्मन है, एक साथ खेले हैं। वर्ल्ड कप इंडिया ने जब जीता था तो विराट कोहली ने एक छोटी सी पारी खेली थी, GautamGambhir ने जो है एक अच्छी पारी खेली थी और वर्ल्ड कप के फाइनल जो है भारत को जिताया था। तो एक साथ क्रिकेट भी बहुत सा खेला हुआ है, तो क्रिकेट जब खेला है तो वो मैदान तक ही थोड़ा अग्रेशन रखें, उसको जब मैच खत्म होता है उसके बाद अग्रेशन दिखाने की जरूरत नहीं है। आपस में मिलें, आपस में अपना प्रेम भाईचारा जो वो बना के रखें।
बिल्कुल।
और ये आप, आप आने वाली जनरेशन के लिए एग्जाम्पल सेट कर रहे हो, आप आने वाली जो क्रिकेट है, जो युवा खिलाड़ी हैं उनके लिए एग्जाम्पल सेट कर रहे हैं, तो ये चीज़ आपको देखनी चाहिए।
बिल्कुल।
और अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड को भी इसका संज्ञान लेना चाहिए। Naveen-ul-Haq पर पचास प्रतिशत का फाइन लगा है उनकी मैच फीस का, पर ये जो है एक संज्ञान लेने की जरूरत है, क्योंकि क्रिकेट जो है वो खेल भावना जो है उसके साथ ही खेला जाना चाहिए, ना कि अग्रेशन में इस तरह का अग्रेशन की आप कल तो इस तरह लग रहा था कि बस ये आप ये बैट, एक बैट उठाएगा, दूसरा बॉल के साथ शुरू हो जाएगा या विकेट उड़ जाएगी, तो ये अब गली मोहल्ला वाला क्रिकेट चल रहा है, तो अब ये यहाँ पे लड़ाई शुरू है।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया साहिल हमारे साथ ज्वाइन करने के लिए। तो साहिल ने जिस जैसे कहा कि कल तो हद ही पार हो गई और एक बहुत अच्छी बात इन्होंने कही कि अगर उसका रिएक्शन आपको देना ही था तो आप अपने काम से देते, क्यों आपने गुस्सा दिखा के दिया? क्योंकि एक जो मैसेज है वो गलत तरह से जाता है। और आपका इस पर क्या कुछ रिएक्शन है आप कमेंट बॉक्स पर जरूर लिखिएगा। फिलहाल दीजिए इजाजत, देखते रहिए JK newspoint.